बहनों और भाईयों, बीते कुछ महिने, हम सभी के लिए, पूरी मानवजाद के लिए, बहुत मुश्किल भरे रहे हैं। कुरोना वाइरस के बदलते विए, और खतरनाग गुरुप ने, पूरी ताकत के साथ हमला किया था। लेकिन काशी सहीत, यूपी ने, पूरे सामर्थ के साथ, इतने बड़े संकट का मुकाबला किया। देश का सबसे बड़ा प्रदेश, जिसकी आबादी, दुनिया के दर्जनों, बड़े-बड़े देशों सभी जादा हो। वहाँ कोरोना की दूसरी वेव को, जिस तरह यूपी ने संभाला, सेकंड वेव के दौरान, यूपी ने जिस तरह कोरोना संक्रमन को फैलने से रोका, वो अभूत पुर्वा है, वरना यूपी के लोगों ने, वो दौर भी देखा है, जब दिमागी बुखार, इंसेफलाइटीस, जैसी बिमारियों का सामना करने में, यहाँ कितनी मुश्किले आती थी। पहले के दोर में, स्वास्त सुविधाओं की कमी और इच्छा शक्ती के अभाव में, छोटे छोटे संकट भी, यूपी में विक्राल हो जाते थी। और ये तो सौ साल में पूरी दुनिया पर आई सबसे बड़ी आफ़त है, सबसे बड़ी महामारी है। इसलिए कोरोना से निपटने में उत्तर प्रदेश के प्रयास उलेखनिया है। मैं काशी के अपने साथियों का यहां शाचन प्रशाचन से लेकर कोरोना योध्धाओं की संपूर्ण टीम का विशेश रुप से आभारी हूँ। आपने दिन रात जुटकर जिस प्रकार काशी में व्यवस्थाएं खड़ी की वो बहुत बड़ी सेवा है। मुझे याद है कि आधी रात में भी जब मैं यहां व्यवस्था से जुटे लोकों को फोन करता था तो वो मोर्चे पर तैनात मिलते थे। कठिन समय था लेकिन आपने प्रयासों में कोई कमी नहीं छोड़ी। आप सभी के ऐसे ही कारियों का नतीजा है कि आज यूपी में हालत फिर समनने लगे हैं। आज यूपी कोरोना की सबसे ज़्यादा टेस्टिंग करने वाला राज्य है। आज यूपी पूरे देश में सबसे ज़्यादा वैक्सिनेशन करने वाला राज्य है। सबको वैक्सिन, मुप्त वैक्सिन इस अभ्यान के माध्यम से गरीब, मध्यमबर, किसान, नवजवान सभी को सरकार द्वारा मुप्त वैक्सिन लगाई जा रही है।